नमस्कार दोस्तों, आज के इस लर्निंग सेशन में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है JPG इमेज को हम PNG में कन्वर्ट कैसे करें। तो JPG इमेज को हम ओपन करते हैं। तो जो हम एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं वो है फ़ोटोशॉप 7.0। तो ओपन करने के लिए आप अपने पास दो मेथड होते हैं। एक तो डायरेक्ट आप फाइल से जाएंगे और ओपन पर क्लिक करेंगे और आपके पास डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा कि आपको जहाँ से फाइल ओपन करनी है। और दूसरा ऑप्शन है जो ब्लैंक स्पेस आपको ये दिखाई दे रहा है, इस पर आप डबल क्लिक करेंगे, फिर वही ऑप्शन आपको दिखाई देंगे और इसको जो भी आपको इमेज ओपन करनी है उसे आप ओपन कर लीजिए। तो हम इस इमेज को ओपन करते हैं। तो जो हमारा इसमें टारगेट रहेगा वो रहेगा हमें इस इमेज को बाहर निकालना। तो जो हम ऑप्शन यूज़ कर रहे हैं टूल का वो है हमारा लासो टूल। लासो टूल के तीन टाइप होते हैं, एक होता है नॉर्मल लासो, एक होता है पॉलीगोनल और एक होता है मैग्नेटिक। तो ये जो आपको लासो टूल है वो मिलेगा लेफ्ट कॉर्नर में, जो मैं आपको ये दिखाई दे रहा हूँ ये पहला ऑप्शन लासो टूल है, ये दूसरा है पॉलीगोनल और मैग्नेटिक। तो हम पहले को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जो हमें इमेज को PNG में कन्वर्ट करना है उसके लिए हम सेलेक्ट करेंगे। तो सेलेक्ट करने के लिए आपको, अगर आप माउस यूज़ कर रहे हैं तो आप <clears throat> अपनी राइट हैंड की जो लेफ़्ट वाले कॉर्नर को आप प्रेस करेंगे और जो उसे सेलेक्ट करेंगे एरिया को और मूव करते जाएंगे धीरे धीरे करके। और अगर आप Laptop यूज़ कर रहे हैं और माउस पैड आपके पास है तो आप लेफ़्ट हैंड की किसी भी फिंगर से आप उसे प्रेस करेंगे और राइट हैंड की फिंगर से आप उसे ड्रैग करते चले जाएंगे और मूव करते रहेंगे। तो हम चलो अपना अभी जो हम यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर रहे हैं हम Laptop. तो Laptop में हमने इस इमेज को सेलेक्ट करने के लिए अपनी Laptop की लेफ़्ट साइड को प्रेस कर लिया है और इसे हम मूव कर रहे हैं। इसे धीरे धीरे से मूव करेंगे और सेलेक्ट करते जाएंगे, कोई जल्दी नहीं है। आप पहली बार यूज़ करेंगे तो आपको थोड़ी डिफ़िकल्टी आएंगी और बार बार जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा। जितना आप आराम से करेंगे उतना ही आपके लिए जो इमेज निकल के आएगी वो काफ़ी शार्प निकल के आएगी। और आप जल्दी जल्दी करेंगे तो कुछ भी एरिया आपने गलत सेलेक्ट कर लिया तो वो आपको अच्छा नहीं लगेगा।
वैसे तो आपके लिए काफ़ी एप्लीकेशन या ऑनलाइन साइट मिल जाएंगे जिसके थ्रू आप PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें कुछ आपके लिए बाउंडेशन आएंगी, उसमें वाटर मार्क आ जाएगा और अपनी चॉइस से आप सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्रॉप कर पाएंगे। तो इसके थ्रू आप जो करेंगे वो अपनी पसंद से आप अपनी तरीके से आप इसे PNG में कन्वर्ट कर सकते हैं। कोई डिफ़िकल्ट टास्क नहीं, केवल पाँच मिनट का टास्क है बस। केवल आपको शुरू शुरू में थोड़ा सा डिफ़िकल्टीज आएंगी और वो भी आपके लिए इजी, आप आगे जब चलेंगे तो उसे कोई दिक्कत नहीं आने वाली। प्रैक्टिस करते रहें, कोई इतना बड़ा डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है कि इसमें आपको कोई कोडिंग करनी है। आपको बस इमेज को, जो भी चीज़ को आपको सेलेक्ट करना है या फिर जिसको PNG में कन्वर्ट करना है, उसको बस जो साइड है उसको आप बहुत इजी तरीके से सेलेक्ट करेंगे तो आपकी इमेज में उतना ही शार्पनेस आएगी। और जल्दी करेंगे तो फिर कुछ एरिया, जैसे मैंने अभी पैर में देखेंगे तो अब थोड़ा सा हमने साइड से निकाल दिया है। तो वही चीज़ें हैं, जितना आप आराम से करेंगे, ध्यान से करेंगे, कंसंट्रेट होकर करेंगे तो उतना ही आपकी इमेज को शार्पनेस मिलेगी। और ये हमने पूरा सेलेक्ट कर लिया एरिया को। तो जो हमने ये इमेज है उसको हमने सेलेक्ट कर लिया है। तो अब जो मैं आपको बताता हूँ, इसमें अपना एक ऑप्शन और लेंगे हम, जो है हमें सेलेक्ट के अंदर जाने के बाद उसमें ऑप्शन मिलेगा आपके लिए फेदर का। तो उसका शॉर्टकट है वो है ऑल्ट कंट्रोल डी। तो इससे जो हमें फ़ायदा मिलेगा, उसमें जो ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आपको रेडियस बताएगा ये। तो जो एरिया आपको सेलेक्ट करना है, जिस एरिया को आप जो हमने लाइन सेलेक्ट सेलेक्ट की है उसमें शेडो टाइप में बन जाएगी। जितना आपको बड़ा बनाना है तो आप उतना ही रेडियस ज़्यादा ले लीजिए, लेकिन अपनी इमेज के अकॉर्डिंग आपके लिए पाँच या सात का आप लेंगे तो आपके लिए अच्छा बढ़िया रहेगा वो।
हमने ये ले लिया है। उसके बाद आप जाएंगे लेफ़्ट साइड में, तो यहाँ पर आपको ये लॉक दिखाई दे रहा है, इस लॉक पर डबल बार क्लिक करेंगे और जो न्यू लेयर है उसमें आप ओके कर देंगे। उसके बाद आपको ये बॉटम में एक सर्कल दिखाई दे रहा है, ऐड लेयर मार्क, उस पर क्लिक करेंगे। अब जो हमारी इमेज है वो सेलेक्ट हो चुकी है। अब देखिए साइड में आपको ये ब्लैक ब्लैक शेडो टाइप में दिखाई दे रही है, तो ये फेदर का इफेक्ट है। और अगर हम फेदर को यूज़ नहीं करेंगे तो बिल्कुल लाइन दिखाई देगी, तो जो अच्छा नहीं लगेगा। तो हमारी जो इमेज है वो एक तरीके से PNG कन्वर्ट हो चुकी है। तो अब इसको हमें सेव करने के लिए हमें करना क्या होगा, आप जाएंगे यहाँ पर सेव एज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा PNG का। तो PNG पर क्लिक किया आपने और इसमें डेट डाल देंगे, क्योंकि मैंने पहले भी ये इमेज को PNG में कन्वर्ट किया हुआ। तो जैसे आप देख पा रहे हैं ये हमारी PNG इमेजेस है। तो मैं आज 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 की डेट डाल देता हूँ इसमें, दिसंबर सेकेंड दिसंबर डॉट PNG। तो हम इसे डेस्कटॉप पर ही सेव कर लेंगे। तो हमने सेव कर दिया है। अब ये हमारी इमेज सेव हो चुकी है। अब इसको हम बंद कर देते हैं। यहाँ पर आपको इमेज डेट में दिखाई दे रहा होगा, इसमें सेकंड दिसंबर। दिसंबर। ये जो हमारी इमेज आज की है वो ये है जो हमने <clears throat> PNG में कन्वर्ट की है। ये देखिए इसका बैकग्राउंड जो था हमने सारा रिमूव हो चुका है। और जो मैं आपको फेदर का इफेक्ट दिखाता हूँ, तो ये देखिए जो हमने यूज़ किया है वो सेवन किया है, फाइव किया है। और जो हमने पहले जो इमेज मैंने क्रॉप की हुई है उसमें आप देखेंगे इसमें कम है, और देखिए डार्कनेस और आ रही है। और आपको दिखाता हूँ मैं इसमें, इसमें देखिए और शेडो दिखाई दे रही है। तो ये अपना फेदर का इफेक्ट है। तो जिस तरीके का आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप बनाइए और इमेज को PNG में कन्वर्ट कीजिए। तो ये था हमारा आज का सेशन। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो, हम अपने इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।